जय श्री महाकाल जय श्री महाकाल दोस्तो आप सभी का आपके अपनी चैनल में एक बार फिर आपका बहुत स्वागत ही और आपका बहुत आवार है अभी तख आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जान से आप नहीं जूड़े हैं प्लीज मैं आपसे छोटा सा निमीदन करना चाहता हूं आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले और चैनल से जूड़ जाएगा तो अगर आपको उसे बात करना है तो स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं आप वाटसप पर अपोट्मेंट लेकर बात उसे कर सकते हैं आज हम इस वीडि प्रशन मेरे सामने कई बार पूछे जाता है और यह बहुत बड़ी बात है तो आज इस वीडियो को पूरा आप देखें क्योंकि आप अगर बहुत दिनों से कोई यह आपका कोई परिशित भी परिशान है तब भी आप उन्हें यह बात जरूर बता दे तो वह इससे बाहर आजाएंगे तो इस वीडियो को आप पूरा और अंति तक देखें यह बहुत महत्पूर्ण जानकरी मैं आपसे शियराज कर रहा हूं इस वीडियो को जरूर आप लाइक करें अगर आपको अंति तक देखने के बाद अगर अच्छा लगता है तो सबसे पहली बात कि हम कई दुखी है तो उन जितनी भी यादें और जितनी भी बातें उन्हें आप भूलने की कोशिश करें और अब आगे बढ़ने की कोशिश करें क्योंकि पहली और मुख्य बात एक उबरकर बाहर आती है कि जो पीछे हुई गई कोई दर्दना गटना या हद्जा उससे हम उबरक बहर नहीं निकल पातेओं चाहे कि एृषिश कद देऊ तो पहलियों उन्वक्रीजए कि हम कूछ वर्तमान साथ सत्य हुआ और सत्य के साथ streams में डहना चाहिए इसलिए जो भी पूरानी कोई एसी गटना जो हमों से बाहर नहीं निकाल उससे आप बाहर में तुलिए दूसरा पॉइंट है कि हम अपने अंदर जो एक नेगिटिविटी इतने सालों से जो भर गई हम बहुत नेगिटिव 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 थोर्ट प्रोसेस होता है हमारे मन में जितने भी ख्याल को नेगिटिव आते हैं हम कोशिज भी कर इसी उर्जा है जो आपको जीवन में उचाईयों की उर ले जा सकती है और परिशानी को हमेशे के लिए खत्मा कर सकती है क्योंकि अब होता यह है कि हम पूरे निगर्टिव वे में रह रहे हैं और थो हमें सब को चीजे नकारत्मा की दिखती हैं सब कुछ नकारत्मा की होती है इस तरह इस तरह थो बड़ा जाल है इस जांग को काटने का एक ही सबसे मैन और मैं चीजे अपने माहिण सेट आप ओने वीचार को जितनी भी पॉजिटिव अच्छी है उस पर फोकस करें और लिखले क्योंकि जब पॉजिटिविटी आपके साथ 80 हो जाएगी बहुत सारी तब आपको अंदर से आत्म विस्वास देगी आपको अलग फील देगी और आप बहुत जल उससे बहारा सकते हैं तीसरी और मुख्य बात होती है कि हमारे घर में जो भी अनावश्यक चीज़े हैं जिनका उप्योग नहीं है उन अनावश्यक चीज़ों को आप घर से जरूर जल से जल बहार करते हैं चौती ही बात है आप अपने गुरु मंत्र उसका जब जब से ज़ाधा करें तो यह चार चीज़े हैं इनको करने से पहले स्टेज पर आपको फायदा होगा इस पर मैं दूसरी वीडियो लेखे आऊँँगा तब तक के लिए आप वीडियो पर लाइक कर जैश्री महांकार